Hello guys, मैं पूजा कोठारी आप सबका shakti's kitchen में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम paneer and bell pepper crispies बनाएंगे, जिसे आप ब्रेकफास्ट, इवनिंग स्नैक या स्टार्टर के रूप में भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए हम झटपट से देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। Bread four slices, paneer hundred grams, bell pepper two tablespoon, ketchup two tablespoon, chilli sauce one tablespoon, butter melted one tablespoon, salt to taste. सबसे पहले हम अपनी Bread स्लाइसेस को राउंड शेप में काटेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम अपनी बाकी Bread स्लाइसेस को भी काट लेंगे। ये मैंने सारी Bread स्लाइसेस को काट लिया है। अब हम एक पैन में बटर डालेंगे और उसे धीमी आंच पे गर्म होने देंगे। बटर गर्म हो गया है, हम इसमें बेल पेपर्स डाल देंगे। दोस्तों, यहाँ मैंने ग्रीन बेल पेपर्स ली हैं, आप चाहें तो येलो, रेड किसी भी कलर के बेल पेपर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें Paneer डालेंगे और सॉल्ट डाल देंगे। धीमी आंच पे ही इसे चलाते रहेंगे। Ketchup डालेंगे, Chilli Sauce डाल देंगे। अब इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। तकरीबन पाँच सेकंड के लिए हमें इसे धीमी आंच पे ऐसे ही चलाना है। ये देखिए, हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है।
अब हम एक पैन में बटर गर्म करके Bread की स्लाइसेस उस पर गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। इसे दोनों तरफ से पलट के हमें ब्राउन सेकना है। मैंने सारी Bread स्लाइसेस को सेक लिया है। अब हम इसे स्टफ़ करेंगे इस मिक्सचर के साथ। ये देखिए, इस प्रकार से हम मिक्सचर अपना Bread स्लाइस के ऊपर रखेंगे और दूसरी ब्रेड Bread स्लाइस से कवर कर देंगे। इसी तरीके से हमें दूसरी भी Bread स्लाइस को करना है। मैंने दोनों Bread स्लाइसेस तैयार कर ली हैं। आप इसे टमाटो केचप या चिली सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप मेरे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। Thanks for watching my channel.